आज हम लोग PTC 2nd semester से nutrition के बारे में अधन करें दिए जासा कि आप तक देख रहे हैं उले कोड़ पे nutrition यानि पोसाण जिसको मोलते हैं nutrition उसको इंदिन करते हैं पोसाण यानि सभी जिधारियों में जो पाई जा रहे हैं उनमें nutrition कैसे होता है उसके बारे में पहले बाद करते हैं nutrition है यानि nutrition पहते क्या है जिसमें करते हैं ओसाण यानि nutrition जो होते हैं सभी जिधारियों का एक महतपूर लक्षण होता है जो की करते हैं वो एक समान प्रकार से कारी करते हैं सबी जिधारी जो होते हैं उनका एक बात कुल अच्छन होता है और वो बिभित अरीदिय के कारी एक समान रूप से कारी करते हैं जिसे उनमें पूर्जा का हरास होता है यानि उर्जा खत्म होती है या कमी आती है उसमें उर्जा का और उर्जा जो होता है वो भोजन से प्राप्त होता है और जो भोजन होता है भोजन को प्राप्त करने या बनाने किरिया या कज़ते करिया किरिया भी दिखो पोसर करते हैं या उट्रेसर करते हैं यानि सिदाख आगे आपको जो पौदे होते हैं, सभी जिधारियों का एक बाद को लच्छन होते हैं और सभी कार्ण जो होते हैं, एक समाधूर से करते हैं, जिसे कारण उनमें उर्जा का हरास होता है और उर्जा का हरास होने से उर्जा का हरास होता है और उनको उर्जा जो होते हैं बोजा से प्राप्त होते हैं और बोजन बनाने या प्राप्त करने की किरिया को मुटेशन यानि पोसर करती है यह हुए इसका डिप्रिंशन अब आगे इसके बात करते हैं यानि पोसर के प्रकाव यानि टाइप आप टाइप आप मुटेशन यानि कसते हैं पोसर के प्रकाव पोसर के प्रकाव यानि पोसर के प्रकाव यहीं पोसर किन्स प्रकार कि पोसर वो मुठी रूप से ौ आभ़ो बाटा गया है पहला आतका है आटोक्रॉपिक आटोक्रॉपिक प्लान यहीं से बोलते हैं सौकुसी पाधिक और दूरसला है हेक्टोक्रॉपिक ऐस्यव्यून जिस्कों होते हैं प्रपोसी को स्पेसेح सी धी है पिस्लिंद दो दरीके बातेम हैं आल्ट और फाला अता है ऐस्या आठीमिक 부분이 ज़िए यानि आटोट्रॉफिक प्लांट होते क्या है, आटोट्रॉफिक प्लांट वो प्लांट होते हैं, जो अपना भोजन सूरी की उपस्ती में या कस्ते पतास की उपस्ती में स्वयम बनाते हैं, उन्हों आटोट्रॉफिक प्लांट बोलते हैं, यानि ये कोदे जोते हैं सूरी क यह जो दूसरों के दार आपना बोजन बनाती है इनको हम कई वागों में बाट सकते हैं या पहला है पारा साइट ने या परजीरी के रिफिन है दूसरा है सेट्डोफाइट चत्रोफाइटी याने निटोगी और उसके बाद अगला है संपायोसिस संपायोसिस याने साइट जीन ही ठीक और इसके बाद एक लाट में बचता है है इंसेक्टी वर्स यानि वच्छी इसे बोलती है ठीट, बच्ची ठीट, अब इसके आते ही बाद करते हैं परकोस्टी के बादिने यानि जो दूसरों के दौरा आप दूसरों पर बोजन बनाती है तो परला है परदा साइटी, यानि परजीवी के रूप में यानि परजीवी झो हते हैं पौदे पाईजा से- जिसे कोई आफकान exemplo में कि कोई पोधा है पाई जा रही है इंन पर आप कुछ दूसरे पौदे जो चूसरा परिंफे बेलिवन ऐसं मुड़ा कहें, वो सबॉंदrh चोए करते हैं तो पर मणनुब akin मारें सब्सक्राइब जल्रियाई हैं तो ये जो होते हैं यारे ग Anda-m na da स्टीरल एérie, भाल चॉब्ल रेते हैं बदनाना ऐा निक पर उसमयानी में की गड़ा एक एक अस्थाओाक पाल वारो वो अपने आप एफजाद कर लेते हैं तो उसी विकान इनको परफोसी कहा जाता है यानि ये दूसरे से यानि दूसरे जो पोदे पाए जा रहे हैं उनसे अपना भोज़ बनाती है जैसे आप देखते होंगे कुछ पोदे होते हैं जिसमें कह सकते हैं यानि जो पोदे हो लपेते रहता है तो उनको पोज़ दूसरे कुछ भाटब्र तो इस तरहफीस से बनाता है उससे पोज़गे वो इनको कह सकते हैं पहenda साथी कि रूपे बोलते हैं तो इसकी अंतर दिवे जाम पोदे कह सकते हैं आप अमर वे यानि जो पोदे किसकते हैं, समाथ हो जाते हैं उनसे बनते हैं, उननी के उपर उनसे अपना बोजन प्राष करते लएए जैसे आप दोग देखें हो के एकड़ी कसे का नाम सुना होगा इस्ट का नाम सुना होगा पार ख को को पbell को हमें शेट लिह नीन को प्धोड पिर गदूर क्ष का सकते हैं क्षी सब किसिती हैं में के संद्धस का बेरे लिल्ग मेरा पर आकरे धिकने का स cubi के उपर जो पाय जाती है नमी काल में किसलिए मिटलीटि उसके बाद आता है संबायोसिस यानि साहगी यानि जो कर सकते हैं पल जीवी और नितल जी ुल्स दोनों के रूप में कारी करते हैं यानि-गया सकते Iraqi में वॉप मुष्पशत संब्लों नवह कीरुक में जाए यानि सेवाल और कवाल, सेवाल के दोरा कवाल को लाक हो जाए और कवाल के दोरा सेवाल को दोनों एक दूजरे को लाबाने जाए, एक दूजरे को पॉसर्ट को कराता है, एक खरीज कह सकते हैं, उसमें एक पॉसर्ट पताम करता है, एक उसमें कह सकते हैं, फूंटमटे दट्षेन में एक नए प्लीकिर है इन्सकों लाइस ही इसा जीवीट की रूपने करते लुड आर। जीवीट बिटीवी दोन से मिलके बनके ने अब उसके बाद आता है इंसेक्ट भच्ची, जिसको बोलते हैं कीट बच्ची अब यह वो पोदे होते हैं जो कि पाई रासाइटी से थोड़ा मिलता जुटता हुगा पाई जाते हैं यह कह सकते हैं कि जो पाई जा रहे हैं पोदे उनमें यह पोदे होते हैं जो जीवों को खाने का काम करते हैं जिसमें कालेक जैसे पाई जा रहे हैं इनकी पत्तियों पी एक कैसकते हैं कमंडर टाइप की जगते हैं लोटे टाइप की जैनि लाज पे इसमें पाई जाते हैं और इनके मूँ उपनी मूँ पुले रहते हैं जिनके काले इन यहने यूसि रेक्रा पताथ पाई जाता है जिसके इसमें के काले करण जो भी पीट Mm hmm बंध कर लेता है और इनके द्वारा ये on पे करना MICHAEL क crawling कों को पुसं पें प्राथ कर लेता है और इसी क्यांदर अगर कुछ कौदे आयसे भी पाई जाते हैं एक जाग के सब्सक्राइब इस तरीके से पाई जाते हैं इनमें कटीले दार बाहर होते हैं और इनमें भी एक नुशिलेज यानि तरलवकदात पाई जाता है जिनके कार्ड उनके इसमेल से जो भी चोड़े-चोड़े पीर आसपास जो उड़ते हुए पाई जाते हैं वो आसपास से जाते हुए यहां पे इसके इसमेल से इसके नज़्दिक आती हैं और यहां पे बहटते हैं इसमें चिपक जाते हैं और चिपक जाने के कार बाद में चिपक जाते हैं तो यह बाहर के पड़ाते हैं यह बंद हो जाते हैं और जिनके कार यह अंदर रह जाते हैं और इनमें जो एंजाइन पाह जाता वो एबजाब कर लेते हैं और एंजाइम को अध्याद करने के बाद ये कह सकते हैं, बाद में इंको अपसिष्पतात की रुप में बाहर छोड़ देते हैं, यानि जब इनकी इंको छोड़ देते हैं और बाहर ये निकाल देते हैं, यानि इनकी हट्डियां आवाप अपने होती हैं, बाहर छोड़ देत बैसे इंको इंसेक्य वर्थ के अंसर के लगता गया है यालि पर्षाट प्रकार की पोसाट यानि दो तरहें के आतो ट्रॉपिक नियुक्तर लिए से खुर्णुफंड से और उनके लएक कोदे की खुर्णख़ और symbiosis यानि जो कह सकते हैं दो पaud fakat दोनों से एक धुसरे पुलावांदीत हूं और दोनों मिब एक नए-a कोद्यर्णद का जन्दु में तो उसको लाइ लए लिये यानि अंत्रगत कहते हैं और insectiv तो इसने प्रकार के mutation से mutation pada में होता है अग उसके बाद आते हैं इनमें यानि कहा जा सकता है इनमें के बाद इनका महत्त, इनमें रोल यानि इपो नामिन इंपॉर्टंस इंपॉर्टंस आउआउआउगं, इंपोसर का मात quick हिर्टंस आउफौर्टंस आ इंपॉर्टंस आउपॉर्टि तुम्हाण पोसरी मात-पो छिर सकते आपका यछ भाव्व में की तैंप डिलपंगं के मात कर मों हें का मी जानते है है। पहला है आपका immutation function immutation function अब पोसर काई पोसर काई या पोसर काई अब पोसर काई क्या सकते हैं अब पोसर काई क्या है यानि जो इसमें निव्टेशन होता है, इनमें जो पोसर पाई जाते हैं, इनके दोरा इंका मुख कारी होता है, सेलवाल का निर्मार, सेलवाल का निर्मार, यानि फार्मिशन आप, फार्मिशन आप सेलवाल, यानि उसमें पोसर का वित पाई जाती है, उनका निर्मार करते हैं, और दूसरा प्रोटोफ्लाज्म फार्मिशन यानि जीवद्रव का निर्मार यानि इसमें पोस्का वित का सकते हैं और दूसरा है जिद्रव का निर्मार का ध् signing का मूक्ति काया है निर्मार के Nukles का निर्मार के अलता है और इसके अब्सकी कुछिनियाएं समान दोर्प से होते है तोने उसके बाद दूसरा आता है इसमें आगीा तक फिर्में धूसरा यानि उत्प्रेरक काल और इनमें उत्प्रेरक काल यानि जो भी पौदे पाइडारे उनमें जो उपाप चाहिक लिया ही होती है या का सकते हैं उनमें जो मेटाबोलिस्म काल होते हैं उनको उत्प्रेर करते हैं उनको काल करने के लिए उत्प्रेर करती हैं तो उनहीं को उत्प्रेर काल के रुपके अंतरगत रखा दे आ रहे हैं और उसके ब BILANCING BILANCING QUAMS यानि इनमें जो भी पोशक तब तुपाए जा रहे हैं कह सकते हैं उनको BILANC यानि उनको जितनी उत्वत्त होती है उनको, कह सकते हैं उनको अबजाब करते हैं और जितना उत्वत्ता नहीं होती है उनको बाहर अपसिष्ट के रूब में निकाल देती है, यानि उनको बालक संथुलन, जिसे कर cries क्या है, संथुलन, नियोत संथुलन काकांगर चाहि प्रखी किस वहीं प्रश्चा प्रखी किह तता है, उनको वो कसतें संहुनित करते हैं और उसके बाद अफसिष्ट-कदात के रूप में बाहन भाल देते हैं ये था आपके Nutrition यानि पॉदों में Nutrition जो होते हैं वो क्या था? Nutrition के पका, Nutrition के महत्तु यानि उसमें क्या महत्तु ये आपके